जय बाबा बर्फानी, भूखे कौन प्यासे को पानी। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं आपका होस्ट सुशील गोयल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको पहलगाम से चंदनवाड़ी तक का और आगे आपने पैदल यात्रा कैसे स्टार्ट करनी है, क्या क्या पड़ाव आएंगे शेषनाग झील तक, उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। और साथ में ये भी कहना चाहूँगा, मेरा health insurance, life insurance, car insurance और Loan Services का काम है, जिसकी सर्विसेज मैं ऑनलाइन प्रोवाइड करता हूँ और मेरे पास हर कंपनी की ये सर्विसेज हैं। तो आप मेरे थ्रू ऑनलाइन ये सर्विसेज परचेज़ कर सकते हैं और आपको कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा आप Amarnath yatra में टेंट, Ghoda, Pithu, पालकी की बुकिंग कराना चाहते हैं तो वो भी मेरे थ्रू एडवांस कर सकते हैं और जो श्राइन बोर्ड के रेट आएंगे उससे कम रेट में आपको ये मैं सर्विसेज दूंगा। और हर बुधवार और शनिवार शाम 7 बजे मैं live streaming करता हूँ, जिसमें मैं Amarnath yatra और श्रीखंड कैलाश यात्रा की क्वेरी सोल्व करता हूँ। अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो आप उस live streaming को जरूर ज्वाइन करें। और उसके अलावा मेरा एक व्हाट्सएप पे ग्रुप भी बना हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन में दिए link को जाकर आप उस ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमने जम्मू को डे 0 और पहलगाम को डे 1 माना था, वैसे ही ये अपनी यात्रा का डे 2 होगा। तो जो पिछली वीडियो थी उसमें मैंने आपको जम्मू से कॉन्वॉय में पहलगाम आप कैसे पहुंचेंगे उसके बारे में और पहलगाम के नुनवान बेस कैंप के बारे में, हेलीपैड लोकेशन के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी थी। अगर आपने मेरी वो वीडियो अब तक नहीं देखी तो ऊपर आए आई बटन को दबाकर वो वीडियो जरूर देख लें, उससे आपको पहलगाम की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और जैसे हमने पहलगाम को डे 1 माना था तो ऐसे ही ये हमारी यात्रा का डे 2 होगा, जिसमें हम पहलगाम से पहले चंदनवाड़ी तक टैक्सी पे जाएंगे और उसके बाद आगे की पैदल यात्रा स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों, अब हमने सबसे पहले पहलगाम से यात्रा स्टार्ट करनी है, तो आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आप पहलगाम से अगर बालटाल उतरने वाले हैं तो आपको आपका सारा सामान अपने साथ लेकर जाना पड़ेगा, क्योंकि बालटाल से पहलगाम पहुंचना बहुत मुश्किल काम है और आपस की डिस्टेंस दोनों की 200 किलोमीटर के करीब है। और अगर आप पहलगाम से अगर पहलगाम वापस आने वाले हैं तो पहलगाम नुनवान बेस कैंप में क्लोक रूम में आप अपना सामान जमा करा के जा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास टैक्सी है या फिर आपने ड्राइवर करके अपनी गाड़ी पर आए हैं तो आपकी गाड़ी है वो पहलगाम से बालटाल पहुंच जाएगी। आप जब यात्रा कंप्लीट करके फिर बालटाल उतरोगे तो आपकी गाड़ी आपको वहाँ पर ही मिल जाएगी। तो अगर आप पहलगाम से आगे बालटाल आना चाहते हैं और अपना सामान भी साथ में कैरी करना चाहते हैं तो कोशिश करें भगवती नगर बेस कैंप में वहाँ पे लोकल रूम बने हुए हैं, तो वहाँ पे अपना एक्स्ट्रा सामान जमा करा के आ जाएँ, ताकि जो सामान आप अपने साथ पैदल यात्रा पे लेकर जाओगे वो कम से कम हो और आप खुद उठा सको। और खुद ना भी उठाओ तो इतना कम हो, अगर आप Pithu वाले से भी अपना सामान उठवाते हो तो आपको कम चार्जेस पड़े। अगर आप सारे का सारा सामान साथ में लेकर आओगे और Pithu वाले को दोगे तो आपको काफ़ी चार्ज देना पड़ेगा। तो उसका पहलगाम क्रॉस करने का टाइम सुबह 5:30 से लेकर 10:30 बजे तक है और आप अपनी गाड़ी से चंदनवाड़ी तक नहीं जा सकते। तो आपने अपनी गाड़ी नुनवान बेस कैंप की पार्किंग में या जिस होटल में आप रहे थे उसमें पार्क करके आप टैक्सी के थ्रू ही जाएंगे चंदनवाड़ी तक। तो सुबह आप नुनवान बेस कैंप में रुके हैं तो 5 बजे के बाद वहाँ से यात्रियों को छोड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो आप उसके हिसाब से सुबह तैयार रहें नुनवान बेस कैंप से चंदनवाड़ी जाने के लिए। और जब बाहर निकलते हैं तो सामने टैक्सीज लगी होती हैं, तो टैक्सी जल्दी जल्दी फुल होती रहती हैं, जाती रहती हैं। जो यात्री तो नुनवान बेस कैंप ओपन होते ही साथ ही साथ बाहर आ जाते हैं, उनको तो बेनिफिट रहता है कि वो साथ के साथ टैक्सी लेते हैं और चंदनवाड़ी पहुँच जाते हैं। वहाँ पे सामान भी उनको चेक कराने में कम टाइम लगता है और वो अपना यात्रा जल्दी स्टार्ट करते हैं। मगर जो यात्री बेस कैंप से निकलने में ज़्यादा टाइम लगा देते हैं उनको टैक्सी जल्दी मिलती नहीं, क्योंकि जो स्टार्टिंग की टैक्सी जब फुल हो जाती है उसके बाद जब वो चंदनवाड़ी जाके वापस आती हैं उसके बाद ही आप उन गाड़ियों में जा सकते हो, तो इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। और आप अगर सुबह पाँच साढ़े पाँच बजे के बीच में नहीं टैक्सी पकड़ पाए तो आपको छः साढ़े छः सात आराम से टैक्सी पकड़ते हुए बच जाएंगे और आप फिर चंदनवाड़ी भी उसके हिसाब से लेट पहुंचोगे। तो अगर आप चंदनवाड़ी लेट पहुंचते हो तो आपको वहाँ पे जाके भी अपने बैग चेक कराने के लिए लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ेगा, उससे आपका और टाइम ख़राब होगा। तो कोशिश करें सुबह जल्दी से जल्दी अपनी टैक्सी लेकर चंदनवाड़ी पहुंचने की। तो आपके इस दिन दो जगह परमिट चेक होंगे। पहले आपका परमिट चेक होगा जब आपने पहलगाम से जो सेस कंट्रोल गेट क्रॉस करना है, जो साढ़े पाँच से साढ़े दस का टाइम है, वहाँ पे आपका परमिट चेक करेंगे। परमिट चेक करने के बाद ही आपको आगे जाने दिया जाएगा। चंदनवाड़ी का सेस कंट्रोल गेट जहाँ से आपके बैग चेक होंगे, वहाँ पे परमिट का एक हिस्सा फाड़ कर अपने पास रख लिया जाएगा और यही वो सेस कंट्रोल गेट है जिसके हिसाब से आपका यात्रा का परमिट बनता है। तो ये आप स्क्रीन में भी देख सकते हैं। परमिट का काम यहीं तक था। इसके बाद आपको यात्रा में कहीं भी परमिट का रोल नहीं रहेगा, आपका हर जगह R F I D card he scan होगा। तो पहलगाम से चंदनवाड़ी जाते हुए आपको रास्ते में राइट साइड पर बेताब वैली का खूबसूरत व्यू भी देखने को मिलेगा। सनी देओल और अमृता सिंह की फर्स्ट मूवी बेताब आई थी, उसकी शूटिंग यहीं पर हुई थी। तो शूटिंग कंप्लीट करने के बाद वो सेट वो ऐसे किया ऐसा छोड़ के ही चले गए थे। मगर 2007 में बारिश वहाँ पे खूब हुई, जिसकी वजह से वो सेट पानी में बह गया। तो जब पानी में बह गया तो वहाँ पर 2007 में वहाँ की लोकल गवर्नमेंट ने वहाँ पर ये खूबसूरत वैली बना दी। यात्रा के दिनों में यहाँ पर जाना बैन है, मगर उसके अलावा बेताब वैली में डेली के लाखों लोग जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत यहाँ का व्यू है और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो आप चंदनवाड़ी की ओर जाते हुए इस खूबसूरत व्यू को निहार जरूर सकते हैं। तो उसके बाद आप चंदनवाड़ी पहुँच जाएंगे। तो जैसे आप अब चंदनवाड़ी पहुँच गए हैं तो आपको चंदनवाड़ी के बारे में बता देता हूँ। जब भोले बाबा माता पार्वती को अमर कथा सुनाने के लिए अमरनाथ गुफा में जा रहे थे तो यहाँ पे उन्होंने अपना चंद्रमा छोड़ा था, जिसकी वजह से यहाँ का नाम चंदनवाड़ी पड़ गया। और जब आप यहाँ पे अपना बैग चेक कराओगे, आप अपना परमिट उनको पकड़ाओगे, उसके बाद आपका R F I D card फिर से स्कैन होगा, तो आपने वो R F I D card भी स्कैन करना है। जब आप अपने बैग चेक करा के बैरियर को क्रॉस कर लोगे तो आप सामने देखोगे कि सामने से एक रास्ता जा रहा है, दोनों साइड खूब सारे भंडारे लगे हुए हैं। तो वहाँ पर खाना जरूर खा लें ताकि आपने आगे जर्नी स्टार्ट जो करनी है उसमें आपको दिक्कत ना आए। ज़रूरत से ज़्यादा खाना भी ना खाएं, अगर ज़रूरत से ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो वाउंटिंग वगैरह भी वहाँ लग जाती है। जब आप भंडारे क्रॉस कर लेंगे तो उसके साथ में ही बेस कैंप्स भी बने हुए हैं। तो चंदनवाड़ी जो सेस कंट्रोल गेट है उसे क्रॉस करने का टाइम सुबह छः से ग्यारह बजे तक है। और जो चंदनवाड़ी सेस कंट्रोल गेट है जहाँ पे आपने अपने बैग चेक कराए हैं वहाँ से कम से कम एक से डेढ़ किलोमीटर दूर है। तो आपने निश्चिंत नहीं होना जब आपने चंदनवाड़ी में बैग चेक करा लिया कि हमारा बस अब आराम से जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, भंडारे आराम से खाएंगे। आपको ध्यान रखना है, आपने जल्दी से जल्दी अपना खाना ग्रहण करना है और उसके बाद आपने आगे की जर्नी स्टार्ट करनी है। एक से डेढ़ किलोमीटर बाद असेस कंट्रोल गेट चंदनवाड़ी का आता है, जिसे आप ग्यारह बजे के बाद क्रॉस नहीं कर सकते।
तो आपने एक और काम करना है, यहाँ से अपने लिए एक स्टिक भी ज़रूर परचेज़ करनी है। अगर रास्ते में बारिश हो जाती है या फिर बर्फ़ आपको पड़ी हुई मिलती है तो वहाँ पे स्टिक सबसे अच्छा काम करती है और आपको फिसलने से बचाती है। तो इसलिए आपने वहाँ पे एक स्टिक भी परचेज़ करनी है, वो आपको तीस से पचास रुपये की मिल जाएगी। तो जो चंदनवाड़ी असेस कंट्रोल गेट है, वहाँ पर यात्रियों की काउंटिंग भी होती है और साथ में आपका R F I D card वहाँ फिर से स्कैन होगा और उसके बाद आप आगे क्रॉस कर सकते हैं। तो जब आप असेस कंट्रोल गेट को इसको क्रॉस कर लोगे, वहाँ पे आप देखोगे एक काउंटर भी बना हुआ है, जिसमें आप अपने लिए घोड़ा Pithu पालकी की बुकिंग कराने के लिए पर्ची कटवा सकते हैं। ये श्राइन बोर्ड की तरफ से दफ्तर है, तो आप उनके थ्रू बुक कराते हैं तो फिक्स रेट आपको मिलेंगे। मगर वहीं अगर आप मेरे थ्रू एडवांस में करा कर जाते हैं, आप घोड़ा चाहे कराएँ, चाहे Pithu कराएँ, चाहे पालकी कराएँ, तो आपके जो चार्जेस वहाँ पे मिलने वाले हैं आपको उससे कम चार्जेस मिलेंगे, तो आपका उसका बेनिफिट हो जाएगा। तो आप मेरे थ्रू भी ऑनलाइन बुक करा सकते हैं घोड़ा Pithu पालकी। मगर आपको ये भी कहना चाहूँगा, अगर हो सके तो ये जर्नी पैदल ही करें, क्योंकि असल जो मज़ा है यात्रा को पैदल में ही है। और भोले बाबा उन भक्तों से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं जो उनके पास पैदल यात्रा पर ही आना पसंद करते हैं। पर तब भी अगर आप घोड़े की सर्विस या Pithu पालकी की सर्विस लेना चाहते हैं तो आप वो मेरे थ्रू एडवांस में ले सकते हैं। तो जो चंदनवाड़ी असेस कंट्रोल गेट है, वहीं से ही बत्तीस किलोमीटर की आपकी पैदल यात्रा स्टार्ट होती है और वहाँ से आपने फर्स्ट डे बारह किलोमीटर तय करना है शेषनाग झील तक का। अगर आप फास्ट हैं तो आप शेषनाग झील से आगे भी जा सकते हैं। मैक्सिमम यात्री शेषनाग झील पर ही अपना फर्स्ट नाइट स्पेंड करते हैं। तो जो सबसे पहला पड़ाव आपका चंदनवाड़ी के बाद आएगा वो है पिस्सू टॉप। पिस्सू टॉप चंदनवाड़ी से तीन किलोमीटर के करीब दूर है और खड़ी चढ़ाई वाला रास्ता है। और इस तीन किलोमीटर की चढ़ाई में जो पहला किलोमीटर होगा वो ठीक ठीक चढ़ाई वाला है, ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं आएगी आपको उससे क्रॉस करने में। और एक आप तब फ्रेश भी हो गए तो एक किलोमीटर आप बीस से पच्चीस मिनटों में आराम से निकाल दोगे। और उसके बाद के जो दो किलोमीटर है, एक तो उसमें आपको थोड़ी सी थकावट भी हो जाएगी और वो थोड़ी सी टफ जर्नी के हैं, उसमें जिग जैग मोशन में ऐसे ऐसे चढ़ाई ऊपर ऊपर चढ़ती जाएगी। तो इसलिए दो किलोमीटर ऐसे लगेगा कि पाँच से छः किलोमीटर हैं, मगर जब आप आराम से आराम से करते रहोगे तो वो दो किलोमीटर एक से सवा घंटे में आराम से निकल जाएंगे। और जो आप पैदल जर्नी करने वाले हो तो आपको इसके लिए एक टिप भी देना चाहूँगा। बहुत सारे यात्री क्या करते हैं, जब चलते हैं थक जाते हैं, साथ के साथ बैठ जाते हैं। उससे क्या होता है, जब बैठ के तो वो दोबारा उठते हैं तो उनमें वो एनर्जी नहीं रहती कि उससे वो ज़्यादा जर्नी कंप्लीट कर सकें। और फिर इससे क्या होता है, आपको थकावट बढ़ती रहती है। जब आप थोड़ा चलते हो फिर आप बैठने के लिए मजबूर हो जाते हो। तो वही अगर आप मेरे जैसे आपको बताता हूँ वैसे करोगे तो आपको फ़ायदा होगा। Amarnath yatra में चाहे कहीं भी वॉक कर रहे हो, जब आप थक जाते हो तो आप बैठ के रेस्ट आपने बिल्कुल नहीं करनी, आपने खड़े होकर रेस्ट करनी है। जब आप थक गए हो आप खड़े होकर वहाँ पे सांस लीजिए कुछ टाइम और फिर चल दीजिए। इससे आपकी एनर्जी बॉडी की बिल्कुल भी डाउन नहीं होगी और आपकी जो थकावट है वो साथ के साथ दूर होती रहेगी और आप ऐसे चलते रहोगे। अगर आप ऐसा करोगे तो Amarnath yatra में जितनी मर्जी आप डिफिकल्ट चढ़ाई जब चढ़ोगे, आपको एक किलोमीटर करने में आधे घंटे से ज़्यादा कहीं भी नहीं लगेगा। तो इस प्रकार आप दो किलोमीटर की चढ़ाई करके पहुंच जाओगे पिस्सू टॉप। तो अब आपको मैं पिस्सू टॉप के बारे में बता देता हूँ।
एक बार देवताओं और राक्षसों की लड़ाई हो रही थी और देवता बुरी तरह हार रहे थे, तो वो भोले बाबा के पास जाते हैं कि हमें कृपा करो हम पर कि हम इनको हरा सकें। तो भोले बाबा के आशीर्वाद से देवताओं में इतनी ताकत आ जाती है कि राक्षसियों को तो वो हराते हराते हैं, साथ में उनकी हड्डियाँ भी पीस देती हैं। हड्डियाँ पीसने की वजह से ही इस जगह का नाम पिस्सू टॉप पड़ गया और अब तक ये नाम से ये स्थान फेमस है। तो यहाँ पर आपको कुछ भंडारे देखने को मिलेंगे जहाँ पर आप अपने लिए कुछ खा पी सकते हैं और जो आपने रेस्ट करनी है रास्ते में ना करके यहाँ पर आपने अपनी रेस्ट करनी है। आप आधा घंटा एक घंटा रेस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपने आगे की जर्नी स्टार्ट करनी है। तो जो पिस्सू टॉप से आपका अगला पड़ाव आएगा वो जोजपाल आएगा और पिस्सू टॉप से वो चार किलोमीटर के करीब दूर है। और ये चार किलोमीटर का रास्ता आपके लिए अच्छा रहेगा क्योंकि इसमें आपको चढ़ाई ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी। प्लेन से लेकर उतराई तक का मैक्सिमम रास्ता है, तो आप ये चार किलोमीटर मुश्किल से एक से डेढ़ घंटे में बिल्कुल आराम से कर लोगे। तो उसके बाद आप पहुंच जाओगे जोजपाल। इसका Amarnath yatra के साथ वैसे कोई रिलेशन नहीं है, यहाँ पर सिर्फ यात्रियों की सुविधा के लिए कुछ भंडारे लगाए गए हैं, उसी वजह से ये पड़ाव बनाया गया है। तो आप यहाँ पर अगर चाहो तो दस पंद्रह बीस मिनट रेस्ट कर सकते हैं और कुछ अपना खाना खाना चाहे तो खा सकते हैं। मगर आपको ये भी कहना चाहूँगा, आप Amarnath yatra में जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, उतना ही थाली में लें जितना आप खा सकते हैं। वेस्टेज बिल्कुल ना छोड़ें, बहुत यात्री वेस्टेज छोड़ जाते हैं जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। जोजपाल से जो आगे की आपकी यात्रा है शेषनाग झील तक सिर्फ पाँच किलोमीटर की रह जाएगी और जोजपाल से आपका अगला पड़ाव आएगा नागाकोटी, जो कि जोजपाल से दो किलोमीटर आगे है। और जोजपाल से नागाकोटी तक का जो रास्ता है वहाँ सिर्फ पैदल यात्री जा सकते हैं, घोड़े वालों के लिए वहाँ के लिए अलग रास्ता बना हुआ है, तो वो अलग रास्ते जाते हैं। और ये दो किलोमीटर का जो रास्ता है ये चढ़ाई वाला रास्ता है और इसमें आपको काफ़ी सारी स्टेयर्स भी देखने को मिलेंगी और आपको खूब अच्छे से वाटरफॉल भी देखने को मिलेंगे। तो ये दो किलोमीटर तय करके आप नागाकोटी पहुंच जाओगे। और जो नागाकोटी है उसका भी Amarnath yatra के साथ कोई रिलेशन नहीं है, यहाँ पर भी आपको दो चार भंडारे देखने को मिल जाएंगे जो यात्रियों की सेवा के लिए लगाए गए हैं। तो नागाकोटी आप पाँच दस मिनट आराम कर सकते हैं और वहाँ से आपकी शेषनाग झील की जर्नी सिर्फ तीन किलोमीटर रह जाएगी। तो जब आप नागाकोटी से एक किलोमीटर के करीब क्रॉस कर जाओगे तो आपको साथ ही साथ शेषनाग झील का खूबसूरत व्यू देखने लग जाएगा। और आपने जो आगे की जर्नी शेषनाग झील बेस कैंप तक करनी है वो शेषनाग झील के किनारे किनारे ही करनी है। तो अब आप शेषनाग झील के किनारे पहुंच गए हैं तो आपको शेषनाग झील के बारे में बताता हूँ। जब भोले बाबा माता पार्वती को अमर कथा सुनाने के लिए अमरनाथ गुफा में जा रहे थे तो उन्होंने नाग देवता को यहीं पे छोड़ा था, तो उनके नाम पर ही जगह का नाम शेषनाग झील पड़ गया। और बहुत सारे यात्रियों को आज भी इस झील में शेषनाग जी के दर्शन होते हैं। मगर ये जो झील है पैदल ट्रैकिंग वाले मार्ग से काफ़ी नीचे की ओर है, तो 99.99% यात्री दूर से ही शेषनाग झील के दर्शन कर लेते हैं और कुछ यात्री होते हैं वहाँ पे जाना पसंद भी करते हैं। तो शेषनाग झील के किनारे आपने डेढ़ से दो किलोमीटर की जर्नी करनी है। ये चढ़ाई आपकी ठीक रहेगी, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रहेगी। ये जो ट्रैकिंग है आपकी मीडियम ट्रैकिंग में आएगी और आप ये तीन किलोमीटर एक से डेढ़ घंटे में बिल्कुल आराम से कर लोगे। जब शेषनाग झील क्रॉस हो जाएगी उसके बाद आपको राइट साइड पर शेषनाग झील के बेस कैंप दिखने लग जाएंगे, उसके लिए आपने एक पुल क्रॉस करना है। शेषनाग झील बेस कैंप जब आप पहुंच जाओगे आपका फिर से R F I D card scan होगा और शेषनाग झील में बहुत सारे आपको टेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे जहां पर आप नाइट स्टे करोगे। उसके अंदर आपको काफ़ी सारे भंडारे भी देखने को मिल जाएंगे।
और अगर आप आगे जाना चाहते हैं तो आप शेषनाग झील बेस कैंप क्रॉस आपको दो बजे करना पड़ेगा। तो जहाँ से आप बेस कैंप में अंदर एंटर कर गए हैं, उसके बाद लेफ्ट साइड को एक रास्ता जाता है। अगर आप वो सीधा जाते हैं, वो आधा से पौना किलोमीटर का रास्ता है। उसके बाद बैरियर आएगा शेषनाग झील बेस कैंप का, उसे क्रॉस करने का टाइम दो बजे का है। अगर आप उसे दो बजे से पहले क्रॉस कर लेते हैं तो आप आगे पोशपत्री या पंचतरणी तक भी जा सकते हैं। अगर दो बजे तक आप क्रॉस नहीं कर पाते तो आपको शेषनाग झील पर स्टे करना होगा। और जो भी रेट वहाँ पे आपको श्राइन बोर्ड की तरफ से मिलेंगे वही फिक्स रेट चलते हैं, अब आपको बार्गेनिंग नहीं मिलेगी और आप वहाँ पे आपकी पर्ची कटती है। वहीं अगर आप मेरे थ्रू एडवांस में बुक करा लेते हैं तो वो टेंट आपको वहाँ के मुकाबले सस्ते रेट में मिलेंगे। जो वॉशरूम्स हैं वो आपको अलग एक साथ ही काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे, मगर वॉशरूम्स में साफ़ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है, इसलिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पर वेस्टर्न टॉयलेट नहीं मिलेंगे, आपको सिर्फ इंडियन टॉयलेट से मिलेंगे। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो यहीं तक थी। आपको मैंने बता दिया कि डे टू में आप कैसे पहलगाम से Chandanwari होते हुए शेषनाग झील का सफ़र तय करोगे। अगर आपको कुछ नहीं पता लगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना भी चुका हूँ, लाइव वीडियो, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो ये सफ़र है पहलगाम से शेषनाग झील का कैसा कैसा आपका रहेगा, और प्रैक्टिकल में बताया था, लाइव में बहुत अच्छी वीडियो बनी थी। अगर आपने मेरी वो वीडियो अब तक नहीं देखी तो ऊपर आए आई बटन को दबाकर वो वीडियो भी जरूर देख लें, आपको उससे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस रूट की मिल जाएगी। और जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मैं आपको शेषनाग झील से पंचतरणी तक के सफ़र के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी ये वीडियो खत्म होती है, बहुत जल्द मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो पर। Thanks for watching the video. जय भोले बाबा की।